हेलो बडीज, सफल बैच 2.0 में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं dr hariom gangwar। बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं कि इस समय हम बात कर रहे हैं एनसीईआरटी क्लास 11 के यूनिट नंबर 3, और इस यूनिट 3 में हम बात करें chapter number 8 cell the unit of life के बारे में। और यहाँ पर हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक यानी यूकैरियोटिक सेल के बारे में। यूकैरियोटिक सेल में मैंने आपको बताया था टोटल 11 टॉपिक्स हैं। 8.5.1 हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था सेल मेम्ब्रेन के बारे में। आज के इस वीडियो में हम 8.5.2 यानी यूकैरियोटिक सेल का सेकंड टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, that is cell wall. तो सेल मेम्ब्रेन तो हम जानते हैं कि वो सभी प्रोकैरियोटिक सेल में, सभी यूकैरियोटिक सेल में, लेकिन सेल वॉल सभी प्रोकैरियोट के पास भी नहीं है, वहां पर माइकोप्लाज्मा में एब्सेंट थी, और सेल वॉल सभी यूकैरियोट के पास भी नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि सेल वॉल किन किन यूकैरियोट में पाई जाएगी। तो उसके पहले हम लोग ये जानते हैं कि यूकैरियोट चार तरह के थे। फिर से एक बार लिख देते हैं, यूकैरियोट्स। यूकैरियोट बेटा चार तरह के हैं। एक होता है हमारे पास प्लांट, प्लांट्स, दूसरे हमारे पास हैं फंजाई, तीसरे हमारे पास हैं एनिमल्स, और चौथे हमारे पास हैं प्रोटिस्ट। प्रोकैरियोट भी चार तरह के और यूकैरियोट भी चार तरह के हैं। अब ये जो चार तरह के यूकैरियोट हैं बेटा, इनमें अगर हम प्लांट की बात करें सबसे पहले ना, अगर प्लांट की बात करें तो प्लांट में सेल वॉल प्रेजेंट है, फंजाई में सेल वॉल प्रेजेंट है, एनिमल में सेल वॉल एब्सेंट है, एकदम क्लियर है। सभी प्लांट में सेल वॉल पाई जाएगी जो कि सेलुलोज की बनी होगी, तो सेलुलोजिक सेल वॉल हो जाएगी यहाँ पर। सभी फंजाई में सेल वॉल है जो काइटिन की बनी होगी, काइटिनस सेल वॉल हो जाएगी। एनिमल में सेल वॉल एब्सेंट है, हम भी एनिमल हैं, हमारी सेल में सेल वॉल नहीं पाई जाती है। अब आते हैं प्रोटिस्ट की बात करते हैं। तो प्रोटिस्ट में अगर हम देखें तो प्रेजेंट इन सम, कुछ मेंबर में सेल वॉल होती है प्रोटिस्टा किंगडम के, और कुछ मेंबर में सेल वॉल नहीं होती है, एब्सेंट इन सम। अब क्या मुझे एग्जाम्पल बता सकते हो उस प्रोटिस्ट का जिसमें सेल वॉल होती है और जिसमें नहीं होती है? तो किसमें सेल वॉल होती है? एक एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं बहुत आसान सा, that is Chlamydomonas. Chlamydomonas ये प्रोटिस्टा का मेंबर है और इसमें सेल वॉल प्रेजेंट है बेटा, है ना, क्लेमाइडोमोनास। और एब्सेंट की बात करें तो एग्जाम्पल यहां पर आप ले लो अमीबा। अमीबा भी प्रोटिस्ट है और इसमें सेल वॉल नहीं। यूग्लीना आप ले सकते हो, यूग्लीना।
तो प्रोटिस्टा में आपको बस ध्यान रखना है कि इसके कुछ मेंबर में सेल वॉल होती है और कुछ में नहीं होती है। बाकी तीन जगह एकदम क्लियर है कि प्लांट और फंजाई में सेल वॉल है, एनिमल में सेल वॉल नहीं है। अब चलिए प्लांट को यहाँ से उठाते हैं। अब प्लांट जो होते हैं बेटा वो, अब प्लांट जो होते हैं बेटा वो पाँच तरह के होते हैं और इनके नाम आपने सुन भी रखे हैं, प्लांट किंगडम में आपने पढ़ा इनको। तो प्लांट पाँच तरह के होते हैं, कौन कौन से? एक होता है एल्गी, एल्गी, दूसरा होता है हमारे पास ब्रायोफाइट्स जिसमें मॉसेज आते हैं, लिवरवर्ट्स आते हैं, मार्केंशिया, फ्यूनेरिया, है ना। तीसरा है टेरिडोफाइट्स जिसमें फर्न्स आते हैं, सिलेजिनेला, लाइकोपोडियम। चौथा है जिम्नोस्पर्म जिसमें साइकस, पाइनस, जिंगो, सिड्रस, सिकोया, ये सारे प्लांट आ जाते हैं। और पांचवा तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं, that is angiosperm, जिन्हें फ्लावरिंग प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। एंजियोस्पर्म को फ्लावरिंग प्लांट भी कहा जाता है। तो ये पाँच तरह के प्लांट हैं। अब बताइए इन पाँचों में किसके पास सेल वॉल होगी? अब चूँकि पाँचों प्लांट है तो सबके पास सेल वॉल है। अब इनकी सेल वॉल बनी किससे, जरा इस चीज को हम देखते हैं। अगर यहाँ पर बेटा हम लोग एल्गी की बात करें तो एल्गी की जो सेल वॉल है वो बनी होती है सेलुलोज तो होगा ही, सेलुलोज, सेलुलोज के साथ इनके पास है गैलेक्टेंस, गैलेक्टेंस प्लस इनके पास है मैनन्स, ये सब केमिकल है बेटा। जैसे सेलुलोज है वैसे गैलेक्टेंस, मैनन्स प्लस यहाँ पर हो जाएगा मिनरल्स, मिनरल्स, और मिनरल्स में एग्जाम्पल हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट। तो चार चीजें एल्गी की सेल वॉल में हो गई, कौन कौन सी? Cellulose, galactans, mannans and minerals, calcium carbonate. अब बाकी जो चार प्लांट बचे बेटा, है ना, बाकी जो चार लोग बचे, इनकी बात करें तो इनकी सेल वॉल में क्या बेटा, इन चारों के पास सेलुलोज है प्लस हेमी सेलुलोज है, हेमी सेलुलोज है प्लस पेक्टिन्स यहाँ पर होगा बेटा, pectins plus proteins, pectins plus proteins, ठीक। तो cellulose, hemicellulose, pectin and protein, इन चार चीजों से मिलकर इन चार प्लांट की सेल वॉल बनी है। और बाकी एल्गी की सेल वॉल में भी चार चीजें हैं, cellulose, galactans, mannans and minerals. यानी अगर यहाँ पर हम लोग देखें बेटा तो हमें यह दिखाई दे रहा है कि सेलुलोज सभी प्लांट में है। ये देखो, चाहे आप एल्गी की बात करो या इन चारों की बात करो, सेलुलोज तो कॉमन है। यही तो मैंने यहाँ लिखा था कि प्लांट कोई भी हो सेलुलोज तो सभी के पास पाया जाएगा। सेलुलोज एक कॉमन मेटल, इसलिए हम कहते हैं कि प्लांट की सेल वॉल सेलुलोजिक नेचर की होती है।
तो ये जो कंपोजिशन मैंने आपको बताया बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, ये एनसीईआरटी में मेंशन किया गया है। अब प्लांट में जो सेल वॉल सबसे पहले बनती है उसे हम लोग प्राइमरी सेल वॉल कहते हैं। प्राइमरी सेल वॉल यानी जिसको एक्चुअली हम सेल वॉल कहते हैं वो प्राइमरी सेल वॉल है। और जो प्राइमरी सेल वॉल है इसमें ग्रोथ करने की क्षमता होती है, ऐसे समझिए आप। मान लेते हैं कि ये एक प्लांट सेल में सबसे पहले बनने वाली सेल वॉल है, इसको हम लोग क्या कहते हैं बेटा? Primary cell wall, primary cell wall. और यहां पर अगर आप देखें तो ये हो गई cell membrane, this is the cell membrane. अब जो सेल वॉल होती है, जो सेल वॉल होती है बेटा, cell wall is a non living rigid structure. Cell wall is a non living, cell wall non living और रिजिड स्ट्रक्चर। रिजिड का मतलब मजबूत स्ट्रक्चर, तभी तो नाम वॉल है, दीवार। जो कोशिका की दीवार है तो मजबूत ही होगी, ऑब्वियस है यार, कोई भी दीवार है तो मजबूत ही बनाएंगे। तो cell wall is a non living rigid structure. Cell wall non living है, और क्या नॉन लिविंग ग्रो कर सकती है? क्या नॉन लिविंग चीजें ग्रोथ कर सकती है? यस, चैप्टर वन में आपने पढ़ा है कि ग्रोथ एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो लिविंग के अंदर भी है और नॉन लिविंग के अंदर भी पाई जाती है। जैसे मैं लिविंग हूं, मैं भी ग्रोथ कर रहा हूं, और ये फैन लगा हुआ ये भी ग्रोथ कर रहा है। फैन का कुछ वजन होगा, कुछ मास होगा, और जब ये चलेगा तो इस पे धूल इकट्ठी होगी और इसका वजन बढ़ जाएगा, मास इंक्रीज कर जाएगा। तो आप कहेंगे increase in mass is called growth. तो नॉन लिविंग भी ग्रोथ कर सकते हैं, नॉन लिविंग भी ग्रोथ कर सकते हैं। तो primary cell wall non living है, लेकिन this is capable of growth, इसमें ग्रोथ करने की क्षमता है, कैपेबल ऑफ ग्रोथ। और जब ये ग्रोथ करेगी, जब ये ग्रोथ करेगी तो प्राइमरी सेल वॉल के ग्रोथ करने से बेटा सेकेंडरी सेल वॉल बनेगी। ये देखिए, प्राइमरी के ग्रोथ करने से क्या बनी? सेकेंडरी सेल वॉल। और सेकेंडरी सेल वॉल जो बनी वो प्राइमरी के अंदर बनती है, ध्यान दीजिएगा आप, प्राइमरी के अंदर सेकेंडरी वॉल बनेगी, मतलब सेल मेम्ब्रेन की तरफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बाहर की तरफ नहीं बनाना है, प्राइमरी के अंदर ही सेकेंडरी वॉल बनेगी। और अगर कभी सेकेंडरी से टर्सरी वॉल बनेगी तो टर्सरी सेकेंडरी के और अंदर बनेगी। क्लियर ये बात? ये बहुत इंपॉर्टेंट, अच्छे से ध्यान रखिएगा कि सेकेंडरी सेल वॉल प्राइमरी के अंदर की तरफ डेवलप होती है। अब जो ग्रोथ करने की क्षमता है, जैसे जैसे सेल मैच्योर होती जाएगी वैसे वैसे ग्रोथ करने की क्षमता घटती जाएगी।
जब सेल यंग होगी, यंग मतलब जब सेल डिवाइडिंग होगी, मेरिस्टेमेटिक होगी, तब तक उसमें ग्रोथ करने की क्षमता ज्यादा होगी, लेकिन जैसे जैसे सेल मैच्योर हो जाएगी उसमें ग्रोथ करने की क्षमता कम होती जाएगी। जैसे जब आप यंग होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, तो यंग होने पर आप ज्यादा पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे एज घटती जाती है पढ़ाई लिखाई मन कम लगने लगता है और चीजों में ज्यादा मन लगने लगता है। तो प्राइमरी सेल वॉल जो कि यंग प्लांट सेल में बनती है उसमें ग्रोथ करने की क्षमता है और सेल के मैच्योर होने के साथ साथ ग्रोथ करने की क्षमता लगातार घटती चली जाती है। अब देखिए यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट और हम लोग सीखते हैं। यहाँ पर ये है सेल वॉल, ये है सेल मेम्ब्रेन। ये एक प्लांट सेल आपको दिखाई गई है, इसी के बगल में एक दूसरी प्लांट सेल और बना लेते हैं बेटा ऐसे। ये दूसरी प्लांट सेल है। अब कोई भी ऑर्गन है, जैसे मान लीजिए रूट है, स्टेम है, लीफ है, फ्लावर है, फ्रूट है, प्लांट का जो भी ऑर्गन है बेटा, ऑर्गन बना होगा टिश्यू से और टिश्यू बनी होगी सेल से। यानी जब भी कोई फल आप देखते हैं, जैसे आम आप खा रहे हैं, तो जो आम है बेटा, ये आम एक ऑर्गन है, ओवरी है और ऑर्गन है तो ये टिश्यू से बना होगा और टिश्यू सेल से बनी होंगी। यानी एक आम के अंदर लाखों सेल हैं, मैंने दो सेल उसी की ले ली। अब ये जो दो सेल हैं बेटा, ये आपस में एक दूसरे से चिपकी हुई हैं, ये दोनों सेल आपस में एक दूसरे से चिपकी हुई हैं गोंद के द्वारा। ये देखो मैं गोंद बना रहा हूं, ये क्या बना रहा हूं, गोंद, ग्लू। ये जो ग्लू है ये दोनों सेल को आपस में चिपका दे रहा है, ये देखो, है ना। और इस ग्लू का नाम है मिडिल लैमिला। क्या नाम इसका? Middle lamella. Middle मतलब बीच में, लैमिला मतलब परत। तो ये दो सेल को आपस में चिपकाने वाला मटेरियल है मिडिल लैमिला। मिडिल लैमिला एकदम गोंद की तरह, फेविकोल की तरह। अगर मुझे दो पेपर चिपकाने हैं तो मैं बीच में फेविकोल लगा के चिपका दूंगा, वही काम है। पेपर की जगह दो सेल हैं और वो फेविकोल की जगह पर मिडिल लैमिला है। ये जो मिडिल लैमिला है बेटा, ये बना है मेनली कैल्शियम पेक्टेट से। ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है यहाँ पर। एल्गी की सेल वॉल में कैल्शियम कार्बोनेट है और यहां पर जो मिडिल लैमिला है इसमें कैल्शियम पेक्टेट काफी ज्यादा मात्रा में है। और मिडिल लैमिला का काम क्या बताया बेटा? मिडिल लैमिला ग्लूज, ग्लूज मतलब चिपकाना या होल्ड्स डिफरेंट सेल्स टुगेदर। करिए अलग अलग सेल्स को आपस में चिपकाने का काम करता है, होल्ड करने का काम करता है। अब एक चीज और समझिए, ये जो मिडिल लैमिला है बेटा, मिडिल लैमिला और जो सेल वॉल है इसको छेद के, ये देखिए।
इसको छेदने वाले ये कुछ प्रोटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड, मतलब धागे की तरह के स्ट्रक्चर मान लो आप इनको। ये देखो, ये जो धागे की तरह के स्ट्रक्चर मैंने आपको दिखाए हैं, ये मिडिल लैमिला को, सेल वॉल को छेद देते हैं और इन स्ट्रक्चर को कहते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा। क्या बोलते हैं? प्लाज्मोडेस्मेटा, प्लाज्मोडेस्मेटा। तो जो प्लाज्मोडेस्मेटा आपको दिखाई दे रहे हैं बेटा, ये प्लाज्मोडेस्मेटा की मदद से दो सेल का, देखिए ये यहाँ पर न्यूक्लियस होगा, है ना, इधर भी न्यूक्लियस होगा ऐसे, ये न्यूक्लियस है, और अगर ये न्यूक्लियस है तो फिर क्लियर है कि ये साइटोप्लाज्म होगा। तो जो प्लाज्मोडेस्मेटा है वो दो पड़ोसी सेल के साइटोप्लाज्म को आपस में जोड़ देते हैं, और जब साइटोप्लाज्म जुड़ गया तो इन प्लाज्मोडेस्मेटा की मदद से एक सेल से दूसरी सेल में मटेरियल का ट्रांसपोर्ट आसानी से हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा अंतर है। मिडिल लैमिला दो पड़ोसी सेल को आपस में जोड़ के रखता है, चिपका के रखता है, और जो प्लाज्मोडेस्मेटा है वो दो नेबरिंग सेल के साइटोप्लाज्म को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है, और इस प्लाज्मोडेस्मेटा के द्वारा मटेरियल का ट्रांसपोर्ट चल रहा है, ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंसेस, यानी एक सेल से सब्सटेंस दूसरी सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर हमने सेकेंडरी वॉल के बारे में भी बात कर ली, मिडिल लैमिला के बारे में भी बात की और प्लाज्मोडेस्मेटा के बारे में बात कर ली। अब सवाल है कि जो सेल वॉल हम पढ़ रहे हैं उसका एक्चुअल काम क्या है, क्योंकि जब भी कोई स्ट्रक्चर हम पढ़ते हैं तो उसके काम के बारे में हम बात करते हैं। तो जो सेल वॉल है इसका काम क्या है, जैसे हमने प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ा तो मीजोसोम का काम हमने पढ़ा कि भैया ये मीजोसोम जो होता है ये रेस्पिरेशन में रोल प्ले करता है, क्रोमेटोफोर का काम फोटोसिंथेसिस में है, फ्लैजिला का काम मोटिलिटी या लोकोमोशन में है, पाइली और फिम्ब्री का काम अटैचमेंट में है, राइबोसोम का काम प्रोटीन सिंथेसिस में है, इंक्लूजन बॉडी का काम रिजर्व मटेरियल को स्टोर करने में है, है ना, प्लाज्मिड का काम रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है एंटीबायोटिक से। तो हर एक स्ट्रक्चर का एक काम होता है। जैसे मिडिल लैमिला की बात करें तो इसका काम है नेबरिंग सेल को होल्ड करना। वैसे सेल वॉल का काम क्या है? Functions of cell wall, functions of cell wall. Cell wall क्या काम करती है, देखिए जरा सेल वॉल के काम समझते हैं जरा। सेल वॉल के कई सारे काम हैं। Number one, gives shape to the cell, ये सेल को शेप देती है। अब अगर प्रोकैरियोट में भी याद करें तो ये बात मैंने आपको बताई थी कि cell wall determine the shape of the cell. जो बैक्टीरिया थे वो coccus, bacillus, vibrio, spirillum shape में थे और उस शेप सेल वॉल देता था। अब जरा याद करिए, टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था इसी चैप्टर में, सेल शेप एंड साइज। वहां पर मीजोफिल सेल पढ़ाई थी जो कि प्लांट की सेल थी और वो राउंड एंड ओवल थी। तो राउंड एंड ओवल किस वजह से? सेल वॉल की वजह से। ट्रैकीड मैंने बताई थी प्लांट सेल में जो कि इलोंगेटेड थी और वो किसकी वजह से है? सेल वॉल की वजह से। तो सेल वॉल प्लांट सेल को शेप प्रोवाइड करता है। दूसरा, Protect, cell wall protects the cell from mechanical damage, mechanical damage and infection. ये प्लांट सेल को डैमेज और इन्फेक्शन से बचाता है। मैकेनिकल डैमेज ये क्या है? जैसे मान लो कि मैं आपको एक थप्पड़ मार दूँ, तो अगर मैं थप्पड़ आपको मार रहा हूँ तो इसका मतलब ये मैकेनिकल डैमेज हुआ। लेकिन मैं अगर आपको डांट रहा हूँ कि बेटा पढ़ाई नहीं करते हो, सही से रिवाइज करके नहीं आते, वैसे चले आते हो, तो ये क्या है? इमोशनल डैमेज है। तो जैसे मान लो कि प्लांट लगा हुआ, उस पर आम लगा हुआ है और आम आप खाना चाहते हो, तो आपने एक पत्थर उठाया और फेंक के पेड़ पे मार दिया, तो पेड़ को चोट लगी ना, वो भी तो लिविंग है ना, तो आपने उसको मैकेनिकली डैमेज कर दिया। तो मैकेनिकल डैमेज से बचने के लिए उसने क्या डेवलप कर लिया? सेल वॉल। साथ ही साथ इन्फेक्शन से भी बचाता है। जैसे हमारी पूरी बॉडी पर स्किन हमें इन्फेक्शन से बचाती है, वैसे प्लांट की सेल में सेल वॉल पाई जाती है जो उसको इन्फेक्शन और मैकेनिकल डैमेज से बचाती है। Help in, help in cell to cell interaction, cell to cell interaction, ये सेल टू सेल इंटरेक्शन में मदद करती है। वो तो आपने देख ही लिया कि अभी प्लाज्मोडेस्मेटा की मदद से दो प्लांट सेल आपस में जुड़ गई, तो सेल वॉल दो सेल को आपस में इंटरेक्ट करने में मदद करती है। साथ ही साथ जो सेल वॉल होती है बेटा, सेल वॉल का नेचर होता है फ्रीली परमिएबल। ये बात मैंने आपको बहुत पहले ही बता दी थी, फ्रीली परमिएबल होता है। कहा था कि जो मॉल का गेट है वो फ्रीली परमेबल है, घर का जो गेट है वो सेलेक्टिवली परमेबल है। तो सेलेक्टिवली परमेबल सेल मेम्ब्रेन होती है प्रोकैरियोट यूकैरियोट दोनों की, और जो सेल वॉल होती है वो फ्रीली परमेबल नेचर की है। तो सेल वॉल फ्रीली परमेबल है, ये मॉलिक्यूल को आसानी से आने जाने देती, रोक टोक नहीं करती है। लेकिन अगर मान लो मॉल का गेट इतना बड़ा है कि उसके अंदर से हाथी नहीं घुस सकता, तो अंदर हाथी नहीं जा पाएगा। भले ही मॉल का गेट फ्रीली परमेबल है, लेकिन गेट इतना बड़ा नहीं कि उसके अंदर से हाथी घुस जाए। तो वही काम यहाँ है, भले ही सेल वॉल फ्रीली परमेबल है, लेकिन cell wall act as barrier. Barrier मतलब ये अवरोध का, रुकावट का काम करती फॉर अनडिजायरेबल, अनडिजायरेबल जिनकी सेल को जरूरत नहीं है, अनडिजायरेबल मैक्रोमोलिक्यूल यानी मैक्रो बड़े साइज के जो मॉलिक्यूल हैं जिनकी सेल को जरूरत नहीं है, उनके लिए सेल वॉल एक बैरियर की तरह काम करती है। तो ये पूरी कहानी हो गई यहाँ पर सेल वॉल के बारे में, और इसके साथ आपका 8.5.2 टॉपिक कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं एनसीईआरटी टू द पॉइंट में, और यहाँ पर इस पूरी थ्योरी को एक बार रिवाइज करते हैं। देखिए क्या लिखा है, as you may recall, a non-living rigid structure called the cell wall forms an outer covering for the plasma membrane of fungi and plant. NCERT ने इतना लिखा है, मैंने आपको एनिमल की, प्रोटिस्ट सबकी कहानी बता दी है। Cell wall not only gives shape, करे केवल शेप ही नहीं देती है, and protect the cell from mechanical damage and infection. It also help in cell to cell interaction and provides barrier to undesirable macromolecules. Algae, algae have cell wall made of cellulose, galactans, mannans and minerals like calcium carbonate, while in other plant it consists of cellulose, hemicellulose, pectin and protein. ये जो अदर प्लांट लिखा है ना, इसमें बाकी पौधे आ गए, ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो, एंजियो। The cell wall of a young plant cell, young मतलब सेल जवान हो गई, नहीं, यंग का मतलब सेल डिवाइड करने वाली, डिवाइडिंग सेल है, मेरिस्टेमेटिक सेल, सेल कैसे जवान हो जाएगी। The primary wall is capable of growth which gradually मतलब हल्के हल्के धीरे धीरे डिमिनिशेस, ग्रोथ करने की क्षमता धीरे धीरे कम होती जाती है as the cell mature. Mature मतलब सेल में डिवीजन की क्षमता खत्म हो गई। And the secondary wall is formed on the inner यानी towards membrane side of the cell. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। The middle lamella is a layer mainly of calcium pectate, खूब पूछा गया है ये, which hold or glues different neighboring, neighboring मतलब पड़ोसी cells together. The cell wall and middle lamella may be traverse, traverse मतलब छेद देना by plasmodesmata which connect the cytoplasm of neighboring cells. तो ये 11 में से दो टॉपिक आपके कंप्लीट हो जाते हैं। अब आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस एक बार करिएगा और उसके बाद यहाँ पर आगे वीडियो को कंटिन्यू करिएगा। तो चलिए पीवाईक्यू से स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पर। In terms of permeability the cell wall and plasma lemma, plasma lemma मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो सेल वॉल का नेचर कैसा बेटा, फ्रीली परमेबल है, और प्लाज्मा लेमा कैसी, selectively permeable respectively. So correct answer will be 1। The minute connections, the minute connections between cells are, करे सेल के बीच में जो माइन्यूट प्रोटोप्लाज्मिक कनेक्शन होते हैं उन कनेक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा। तो करेक्ट आंसर 2 हो जाएगा। The internal layer joining the primary walls of two adjacent cell, करे प्राइमरी वॉल को जोड़ने वाला, जैसे ये दो एडजेसेंट सेल हमने ले ली, अब इनकी जो प्राइमरी वॉल इनको आपस में जोड़ने वाला कौन है, that is the middle lamella. Plasmodesmata यहाँ मत करना, ये थोड़ा सा ध्यान रखना आपको, सेकंड करेक्ट आंसर होगा। Middle lamella is made up of, खूब सवाल पूछा गया है, ये देखिए कितनी बार सवाल आया है। तो मिडिल लैमेला बना होता किससे बेटा, कैल्शियम पेक्टेट से, इंपॉर्टेंट है ये।
In the middle lamella of plant cell wall one of the main element is, तो अब मिडिल लैमिला बना किससे? कैल्शियम पेक्टेट से, तो एलिमेंट कौन सा हो गया? कैल्शियम यहाँ पर एलिमेंट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर सेकंड आपका ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? The main difference between plant and animal cell is, कह रहे प्लांट और एनिमल सेल के बीच में मेन डिफरेंस क्या है? तो animal cells lack cell wall, एकदम सही बात है। Plant cell has no cell wall, तो गलत बात है। Animal cell has a red cell wall, गलत है। Plant cell lack cell membrane, ये भी गलत है, यानी करेक्ट आंसर वन हो जाएगा। Which is not constituent of cell membrane, इनमें से कौन सा सेल मेम्ब्रेन का पार्ट नहीं है? क्या सेल मेम्ब्रेन में ग्लाइकोलिपिड है? ग्लाइकोलिपिड मतलब बेटा carbohydrate plus lipid, carbohydrate plus lipid. तो आप जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट भी है, लिपिड भी है। फास्फोलिपिड तो हमने पढ़ा ही था, लेसिथिन, कोलेस्ट्रॉल भी पढ़ा था, लेकिन प्रोलीन नहीं पढ़ा था। ये कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा। प्रोलीन नहीं होता सेल मेम्ब्रेन, प्रोटीन होता है। प्रोलीन तो एक अमीनो एसिड है, तो प्रोटीन पाई जाती, प्रोलीन नहीं। ये neet 2007 में पूछा गया था। neet को पहले आईपीएमटी ही कहा जाता था। प्लाज्मोडेस्मेटा, ये भी neet 2009 में पूछा गया था। तो प्लाज्मोडेस्मेटा क्या है? These are the connection between adjacent cell. Correct answer यहाँ पर थ्री हो जाएगा। Middle lamella is mainly composed of, ये भी neet 2009 का सवाल। तो मिडिल लैमिला मेनली किससे बना है? कैल्शियम पेक्टेट से। करेक्ट आंसर टू हो जाएगा यहाँ पर। Algal cell wall is made up of, NEET 2010 में पूछा गया था। तो एल्गल सेल वॉल किससे बना है बेटा? Cellulose, galactans, mannans, minerals, calcium carbonate. तो बोथ टू एंड थ्री आंसर हो जाएगा, यानी करेक्ट ऑप्शन आपका फोर होगा। ये आंसर की होगी दस सवाल की। अब आते हैं YPQ, your practice question. तो वाईपीक्यू में पहला सवाल, which of the following holds और ग्लूज। अगर छोटे छोटे पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे, कीवर्ड्स को, तो एग्जाम में आप सवाल देख के आंसर कर लेंगे। होल्ड और glues the different neighbouring cells together, this is the middle lamella, correct answer one हो जाएगा। Question number two, which of the following is the function of cell wall? Give shape to the cell, yes सही है। Protect the cell from mechanical damage and infection, ये भी सही है। Help in cell to cell interaction, ये भी सही है। Provide barrier to undesirable macromolecule, ये भी सही है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा, A B C and D. Cell wall of algae is made up of, algae की सेल वॉल किससे बनी है? एल्गी की सेल वॉल चार चीजों से बनी है, cellulose, galactans, mannans, minerals like calcium carbonate. So correct answer will be one. The cell wall and middle lamella may be traversed by, cell wall और मिडिल लैमिला को कौन ट्रावर्स करता है? प्लाज्मोडेस्मेटा। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा।
तो ये आपके आंसर की हो गए और इसके साथ आपका यूकैरियोटिक सेल का सेकेंड टॉपिक कंप्लीट होता है सेल वॉल। टोटल 11 टॉपिक हैं। अगली वीडियो में हम अगले टॉपिक को लेके आएँगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। और वो बड़ा टॉपिक क्योंकि इसमें चार डिफरेंट ऑर्गेनेल हम पढ़ेंगे, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome and vacuole. तो पुराने टॉपिक को आप रिवाइज करते रहें और साथ में स्टडी करते रहें। वीडियोस को जो मैं पढ़ा रहा हूं, जितना टाइम ले रहा हूं, इसमें आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें और रिवाइज करने के लिए जैसे एनसीईआरटी का टू द पॉइंट मैं आपको बताता हूं, इससे आप बहुत कम टाइम में रिवीजन भी कर सकते हैं। तो अगली वीडियो मिलते हैं, अपना रिवीजन आप सही तरीके से करते रहें। जय हिंद, जय भारत।